हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? यह video CA inter IPCC FM students के लिए है और इंटर वालों के लिए FM and economics for finance students के लिए है। इंस्टीट्यूट ने नवंबर 20 एग्जाम्स के लिए आरटीपी और एमटीपी इशू कर दिया है। मेरा मानना है कि आप लोगों ने, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इसे देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है तो ये आप लोगों को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, न कि सिर्फ नवंबर 20 एग्जाम्स वाले स्टूडेंट्स के लिए, बट अगर आप आगे के अटेम्प्ट के स्टूडेंट हैं, मई 21 के स्टूडेंट्स हैं, तब भी आपको ये जो फाइल्स है वो देखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ये अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिए। इस फाइल का जो लिंक है वो मैं अपने ग्रुप में पोस्ट कर दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं ग्रुप का लिंक अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, बहुत अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। वैसे तो मैंने क्लास में आपको बहुत अच्छे से सब कुछ करवा दिया है, लेकिन फिर भी आप ये अगर एक्स्ट्रा पेपर्स अटेम्प्ट करेंगे तो आपकी कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छी इंक्रीज हो जाएगी। इसमें आपको पेपर पैटर्न का भी अंदाजा लग जाएगा कि पेपर किस तरह से एग्जाम में पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन आपका डेटर मैनेजमेंट का है, सेम क्वेश्चन मैंने आपको क्लास में कराया है। दूसरा क्वेश्चन आपका गोर्डन्स मॉडल है, ग्रोथ मॉडल है, इसके ऊपर भी डिविडेंड चैप्टर मैंने बहुत अच्छे से आपको कवर करवाया है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन एनपीवी का है, सिनेरियोज एनालिसिस के क्वेश्चंस भी मैंने आपको क्लास में कराए हैं। तीसरा क्वेश्चन आपका एनपीवी का हो गया। चौथा क्वेश्चन रेशियो एनालिसिस का है, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन आपको मेरे मटेरियल में मिलेगा। पांचवा क्वेश्चन यहां पर आपका जो दिया जा रहा है वो है सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग और कॉस्ट ऑफ कैपिटल का, जहां पर आपको यह डिसाइड करना है कहां से पैसा रेज करना और कहां से नहीं करना है। तो ये भी आपको आराम से पता चल जाएगा कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर आपको बहुत आसान लगता है और उसी तर्ज पे ये आसान सा क्वेश्चन आपको दिया गया है, ये भी आपसे हो जाएगा। और जो लास्ट क्वेश्चन यहां पर दिया गया है वो है payback period, discounted payback period. बहुत ही आराम से, बहुत अच्छे से मैंने कॉन्सेप्चुअल तरीके से आपको क्लास में पढ़ाया है। और लास्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया जा रहा है operating financial and combined leverage, जो कि आपको सबसे ज्यादा आसान लगता है चैप्टर। और थ्योरी के सारे क्वेश्चंस मेरे मटेरियल में कवर्ड है। मैंने बहुत पतली थ्योरी की किताब आप लोगों को दी है, मैंने ग्रुप में भी उसको अलग से पोस्ट किया है, आप प्लीज उसे रेफर कीजिएगा। बाई चांस अगर प्रैक्टिकल डिफिकल्ट है तो थ्योरी आपको काफी आसान लगेगा। वो थ्योरी की बुक जरूर आप पढ़ लीजिएगा, मात्र 20 या 25 पेज की वो बुक होगी या उससे भी कम पेज की बुक होगी, आप जरूर उसे देखिएगा ताकि आप थ्योरी में भी आप पीछे ना रहें। टाइम बहुत है आपके पास, प्रिपरेशन का टाइम बहुत है, कोई भी चीज छोड़ के मत जाइए, मेरा बस आपको यही कहना है। इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस, तो इकोनॉमिक्स फॉर फाइनेंस में कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस दिए गए। मेरा मानना है कि जैसे मेरे स्टूडेंट्स को लास्ट एग्जाम में 90 मार्क्स सिक्योर किया था उन्होंने, और उन्होंने यही कहा था कि सर इकोनॉमिक्स में भी अगर हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को पहले टेकअप करेंगे तो हमारी स्कोरिंग चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चंस यहाँ पूछे जा रहे हैं, आपको जीडीपी निकालना है और बहुत सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस और भी दिए गए हैं। तो ये भी क्वेश्चन बहुत छोटा सा पेपर है इकोनॉमिक्स का, दो दो नंबर के क्वेश्चंस हैं, उसके लिए मैंने आपको बहुत अच्छे से किताब में हर चीज़ बनाकर आपको अंडरलाइन देकर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है, उसे भी आप देखेंगे तो आराम से ये भी आपसे हो जाएगा। आपको मैं क्वेश्चन सॉल्यूशन पोस्ट कर दूंगा। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में कोई दिक्कत हो तो आप प्लीज़ मुझसे रिक्वेस्ट करेंगे और मैं डेफिनेटली उसका वीडियो सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो इसी चैनल में मैं आगे चलकर आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियो सॉल्यूशंस दे दूंगा इन दो पब्लिकेशंस के ऊपर, चाहे वो MTP क्यों ना हो, चाहे वो RTP क्यों ना हो। तो फ्रेंड्स, मेरा मानना है इंटर के एग्जाम्स अच्छे से दीजिए, फिर आपको फाइनल में आपका स्वागत किया जाएगा और फाइनल भी आप बहुत अच्छे से तैयारी करेंगे और डेफिनेटली जो भी आपने गोल लिया है, जो भी आपने सपना देखा है, वो जरूर एक दिन पूरा होगा। और आपने इंटर, FM और इकोनॉमिक्स ऑफ फाइनेंस बहुत अच्छे से पढ़ाई की है, बहुत अच्छे से आपने क्लासेस की है और आपके डाउट्स भी बहुत अच्छे अच्छे आए हैं और मैंने सारे डाउट्स को भी टैकल किए हैं। तो I wish आपके एग्जाम्स में अच्छे स्कोरिंग आने ही आने हैं। बस मैं इंतजार कर रहा हूं कि आप सभी मेरे को 100 आउट ऑफ 100 सिक्योर करके दें। बस एक रुकावट इकोनॉमिक्स की थ्योरी की होती है, वो भी अगर आप मेरी बुक्स को रेफर करेंगे, मैंने एक चालीसा करके आपको बना के दिया है, Formula Book आपको अलग से दिया है, वो भी मैंने ग्रुप में पोस्ट कर दिया है। प्लीज़ लास्ट मोमेंट में वो जरूर देख के जाइएगा, वो आपको बहुत ज़्यादा यूजफुल लगेगा। बहुत मेहनत से वो सारे मॉड्यूल्स, वो सारे नोट्स मैंने आपके लिए बनाए हैं। तो thank you so much friends, wish you all the best. आप मेहनत करते रहिए, मेहनत से पीछे मत हटिए, because मेहनत ही एक दिन आपको बहुत अच्छा प्रोग्रेस करवाएगा और सारी सफलताएं देगा जिसका भी आपने सपना देखा है, जिसके लिए आप रात दिन एक कर रहे हैं। जाते जाते इतना ही कहूंगा कि जिंदगी की असली उड़ान अभी बाकी है, जिंदगी के कई इम्तिहान अभी बाकी है, अभी तो नापी है मुट्ठी भर जमीन, सारा आसमान अभी बाकी है। Thank you so much.